इस बीच बल्यूड के सूबस्टार अबनी तास रंवीर कफूर की फिल्म संजू सिनमा गुरू में रिलीज हुए जैसे दर्शक खूब पसंद करते नजर आ रहे हैं आपको बता दे पहले दिन संजू ने 34 करोड की शांदार कमाई की थी दूसरे दिन 38 करोड की कमाई की वहीं तीसरे दिन सबका रिकॉर्ड तोरते हुए 46 करोड रुपे की कमाई की जीहां 46 करोड की ये फिल्म कमाई करती नजर आया और तीन ही दिन में इस फिल्म ने बड़ा इतिहास कायम कर दिया जीहां तीन दिन में 120 क्रोर का collection इंडिया में ही कल डाला है आपको बता दे जहां रेस्धरी की बात की जाए तो रेस्धरी ने तीन दिन में 106 क्रोर की शांदार कमाई की थी लेकिन रंडबीर करपूर ने सलमान खान को पीछे कर दिया है नहीं दिन में आपको बतादे 106 करोड रेस्तरी ने कमाई थी, 120 करोड कमाया है संजू ने वहीं पिर में दोनों फिल्मों की बजट की तुलना की जाए तो तो डेट सो करोड बजट था सलमान खान की रेस्तरी का वहीं पर 100 करोड के बजट में फिल्म संजू को बनी थी जहां एक तरह फिल्म रेस्टरी को लेकर काफी कॉंट्रवर्सी हुई, काफी मजायक उड़ायक है, वहीं पर फिल्म संजू की लोग धिल खोल कर तारीफ कर रहे हैं इस फिल्म को लेकर आप क्या सूसते हो, आपने देखिया नहीं हमें बताएं कमें सेक्शन के जरीए समसर विल खेया नहीं हमें एक वनारीफररसी है व्याल, याल, जहाँ, wanna दो हमें सेक्शन के सेक्शन के समस्रेफफफफफफफफटार्स 20th 00. 00. segunda§ G... anonymous, fain 1,2,4,38-0. व्याल खोड़क्ववब कियाят है Tea दन्या दोड़क्या नहीं है सबसे बड़ा और सबसे पहला इतियास ही है कि 2018 में सबसे ज़्यादा पैसा कमाने वाली पहले दिन के मामले में फिल्म बन चुकी है और तीन दिन के मामले में भी ये पहले नंबर पे आ चुकी है तीन दिन में इस फिल्म ने 120 करोड का कलेक्शन की दूसरा जो सबसे बड़ा इतियास सामने आता वो ये है रणवीर कबूर की लाइफ की सबसे ज़्यादा पहले दिन पैसा कमाने वाली फिल्म संजू बन चुकी है इससे पहले उनकी फिल्म बेशरम वगारा आई थी जिसका फ़र्जडे बॉक्स ओफिस कोलेक्शन 18 से 19 करोड था लेकिन अडवीर कबूर की ये फिल्म लोगों को खोब पसंद आई तीसरा बड़ा इतियास ये सामने आता इस फिल्म को सिर्फ इंडिया में 4000 सक्रीन पर रिलीज किया गया था उसके बावजूद इस फिल्म का फ़र्जडे बॉक्स ओफिस कोलेक्शन 34 करोड है अगर इस फिल्म को फ़र्जडे बॉक्स ओफिस कोलेक्शन 40 से 45 करोड के बीज हो सकता था इसके हिसाब से अब तक कि सबसे जादा पहले दिन कमाने वाली ये फिल्म बन चुकी है चोथा जो सबसे बड़ा इतिहास सामने आता वो ये है कि 3 दिन में 120 करोड अब तक कि कि किसी बॉलिवूर्ड फिल्म ने नहीं कमाया हला कि 115 करोड बहुत सी फिल्मों ने 3 दिन में कमाया है लेकिन 120 करोड का अकड़ा किसी फिल्म ने पार नहीं तो आप लोगों ने देखे चार महा रिकॉर्ड जो संजू ने बताया और एक महा रिकॉर्ड जो बनने वाला है वो ये है कि 2018 की सबसे ज़्यादा पैसा कमाने वाली फिल्म बनेगी यानि इस फिल्म का प्रेडिक्शन है लग बख साड़े 400 करोड जी हाँ ये फिल्म साड़े अपर चल रही थी, फिल्म का नाम था सल्यूट जी हां, बताया जा रहा था इस फिल्म को पहले अमिर खान करेंगी लेकिन अब बताया ऐसा जा रहा है कि इस फिल्म से अमिर खान उन्होंने बताया कि मैं इस फिल्म को करने के लिए तयार नहीं हूं कि मुझे ठॉक ओफ ह काफी समय लग जाएगा तो मुझे काफी मिहनत भी करनी पड़ेगी ठाक ओफ हिंदुस्तान के लिए इसलिए उन्होंने सिल्यूट फिल्म को करने से मना कर दिया आपको बता दे ये फिल्म एक बायोपिक फिल्म है जिसे 2019 तक रिलीज किया जा सकता है और अब ऐसी खबरे साम जुसानी बनेंगे जो चांद पर जाएंगे वेसे इस फिल्म को लेकर आप क्या सूसे हमें बताएं कमेंट शक्सन के जरिए बॉलीवड के सूबस्टार अभिनेता रणवीर कपूर के फिल्म संजु को दर्शक खूब पसंद कर रहे हैं वहें पर इस फिल्म में तीन ही दिन में 120 करोड का कलेक्शन कर लिया है लेकिन सबसे बड़ी बात जो सामने आदी वो ये है इस फिल्म का एक इंटरस्टिंग कर अगर बाइपिक बंदी तो जाहिल सी बात है या आदमी मौझूद लेकिन बड़ा सवाल ये है कि आदमी कौन है चलिए आपको बताते हैं इस आदमी के सचाई जिसका रोल विकी कोशल ने फिल्म संजु में काफी बहतरीन तरीके से निभाई इस सक्ष का नाम है परेश गि संजीदत की हर सिस्ट्यूशन में इन लड़ का संजीदत की खूब मदद करता नजर आया आपको बदा दे उन दिनों जब संजीदत जेल में रहते थे तो उनकी पिता को दूसरा उनका बेटा बनके सवारा करते थे परेश गिलानी आप लोग देखें कुछ फोटो उनकी श संजू बाबा की फिल्म हाल ही में रिलीज हुई दर्शक इस फिल्म को खूब पसंद कर रहे हैं तीन दिन में इस फिल्म ने 120 करोड का कलेक्शन कर लिया आज ये फिल्म 500 करोड के तकरीफ बन बॉक्स आफिस कलेक्शन करने में काम्याब रहीगी लेकिन बड़ी बात और ब पर मोड कर रहे थे उनसे सवाल पूछा किया कि बॉलीवड में कौन बड़ा वैती इंड गेंश्टर बन सकता है उन्होंने कहा कि सल्मान खान बड़ा गेंश्टर बन सकता है आप लोग खुदी देखिए वीडियो पॉस्टन अरे बहुत बहुत एक्टर्स हैं I mean सल्मान अ अच्छा करता है I think वह रनभी सेंग बहुत अच्छा करेगा एं I think even रनभी अभी इन आधिंग वह बॉड़ी लाइंगवेज वह सब है इन लोगों में एंड लोगों में एंड वाल्वर स्टार सुनिल शेटी ने अपनी पुरानी याद को ताजा करने के लिए अपने इस् जा रहा है इस फोटो को सुनिल काम की तलाश के दोरान पॉर्ट फोलियो में इस्तिमाल किया करते थे सुनिल शेटी ने फोटो शेयर करते हुए तस्वीर की पीछे की कहानी बताई और ये भी बताया कि ये तस्वीर उनके लिए कितनी खास है सुनिल इस्टाग्राम अकाउ स्रिल शेटी की इस फोटो को फैंस काफी ज़्यादा पसंद कर रहे हैं और मात कुछी घंटों में से लाखो लाइक्स मिल जुके हैं और इसके साथ ही वो अपने अकाउंट से तस्वीरे अप्लोड करके लोगों को फिड्नेस के लिए प्रेरिद भी कर रहे हैं और ज्युक्र बॉलीवड के मैं सिक्का चलता ता वो चलता सलमान खान का जिहां समान खान की हाल ही में टाईगर जिन्धा है, जिसने 575 क्रोड का वोकस ओफुलेक्शन किया, 2017 की सबसे ज्ञादा कमाने वाले फिल्म टाईगर जिन्धा ही थी आली में सल्मान खान कीमच आवएड़ल송 फिल्म तरी सिनमा ग्रों में रिलीज हूई लेकिन उसे फ्लॉब का दर्जा दे दिया गिया क्योंकि फिल्म के कहानी कुछ खास नहीं थी द रच्कों ने इस फिल्म को सीरे सही नेकार दिया लेकिन सल्मान خान की 5 बड़ी फिल्मों के बारे में हम आपको बताने जारी, जो बॉक्स ओविस पर बड़ी मातरा में धूम मचाएंगे, सबसे पहली और सबसे बड़ा धमाका होगा, फिल्म भारत के बारे में आप लोगोंने सुना ही होगा, जिसमें कास्ट कर लिया गया है प्रिंका चोपडा तब्बू को इस फिल्म को डरेट करें अली अबाद जफर सल्मान खान के सादब तक दो फिल्में ब्लोकबस्टर दे चुके टाइगर जिन्दा है और सुल्तान जिन्नोंने समने 500 करोड से उपर की कमाई की तो भारत भी काफी बड़ी मातरा में हिट होने जा रही है दूसरा बड़ा धमाका है सल्मान खान का शेर खान शेर खान की चर्चा 2017 से ही हो रही है शेर खान की बात की जाए तो इसे अरबास खान पर डूस करते नजर आ सकते है इस फिल्म की अनाउंस तो हुई थी लेकिन इस फिल्म को रिलीज कप किया जाएगा इस फिल्म की शूटिंग कप सुरू होगी इस बात तक खुलाजा अभी तक नहीं होआ इस फिल्म की कहानी पर अभी जोरो शोरो से काम चल रहा है तीसरा बड़ा धमाका है दबंग थरी जीहां दबंग थरी की बात की जाए तो सोहिल खान काफी ज़्यादा एक्साइटर इस फिल्म को लेकर इस फिल्म का बज़र लग बग 90 करोड है वह इंपर सल्मान खान की इस फिल्म को 2020 तक रिलीज किया जा सकता है हाली में हमने एक ख़वर सुनी संजे लिला भंसाली और सल्मान की जोड़ी जीहां सल्मान खान के साथ संजे लिला भंसाली को इस साथ देखने के लिए बॉलिवुड बहुत एक्साइटर है आपको बता दे हाली में संजी लिला भनसाली ले इंशालला नामा के एक टाइटल रिजिस्टर कराया है मुंबई रिजिस्टर आफिस में और बताया ऐसा चारा सलमान खान इंशालला में 2020 तग नजर आएंगे उसके पाद पांच माँ बड़ा धमाका है किक टू जी हाँ और अब देखना काफी मज़ेदार होगा किक टू आखिर कितना वक्त आफिस कलेक्शन कर पाएगी